हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। तो आज की ये जो क्लास है Java की कंप्यूटर एप्लीकेशन की, इसमें हम स्टार्ट करने वाले हैं array. ICSE टेंथ में स्पेशली array टर्म टू के अंदर है। टर्म टू के अंदर array एक चैप्टर है। जो बच्चे ICSE नाइन्थ के हैं उनके यहाँ भी कुछ बच्चों के यहाँ कंप्यूटर में array स्टार्ट किया गया है। वैसे तो ये टेंथ में ही स्टार्ट किया जाता है, पढ़ाया जाता है, लेकिन कुछ बच्चों को नाइन्थ में भी स्टार्ट कर देते हैं। तो जो भी बच्चे हैं जिनको array पढ़ना है और जिनके यहाँ array आ सकता है, कोर्स में तो आ ही रहा है कन्फर्म, उन सब के लिए क्लास है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना topic array, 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 ठीक है, array. देखो, सबसे पहला जो क्वेश्चन माइंड में आता है कि ऐसा क्या हो गया कि हमें array जैसा टॉपिक पढ़ना पड़ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहला तो क्वेश्चन ही यही है, वाई array. और वाई array के लिए what is array तो समझना ही पड़ेगा, और what is array के लिए वाई array, मतलब दोनों कनेक्टेड है सब कुछ। तो हमारा जो मेन टॉपिक है कि array हमको पढ़ना क्यों है, ऐसा क्या हो गया नया, ऐसी क्या प्रॉब्लम आ गई प्रोग्रामिंग करने में कि हमें array जैसी चीज़ पढ़नी पड़ रही है। और उसी क्वेश्चन के थ्रू आप जान जाओगे कि array यूज कैसे करना है। तो पहले मैं आपको वाई array का आंसर देता हूँ। देखो, इसको सिचुएशन के हिसाब से समझना पड़ेगा कि array को पढ़ने की जरूरत क्यों है, ठीक है। होता क्या है कि जो जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसमें हम प्रोग्राम बनाते हैं, बेसिकली प्रोग्राम किसके लिए बनता है, प्रोग्राम बनता है डिवाइसेस के लिए, ठीक है। कोई भी डिवाइस हो सकता है, आपका मोबाइल हो सकता है, आपका लैपटॉप है, कंप्यूटर है, या और भी डिवाइसेस हैं जिसमें सॉफ्टवेयर पड़ता है। अब तो बहुत सी डिवाइसेस में सॉफ्टवेयर पड़ता है, ऐसी कोई डिवाइस हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक है ही नहीं जिसमें सॉफ्टवेयर नहीं पड़ता है। लाइक रेफ्रिजरेटर हो गया आपका, फ्रिज हो गया, टीवी हो गया, माइक्रोवेव ओवन हो गया। अब तो मतलब फैंस में भी वो ब्लूटूथ से कनेक्टेड है, दैट मीन्स कहीं ना कहीं उसको इंस्ट्रक्शन देने के लिए पंखा आपके इंस्ट्रक्शन समझ जाए, उसके लिए उसके अंदर सॉफ्टवेयर पड़ता है। इलेक्ट्रॉनिक बल्ब्स आते हैं जो उसमें भी सॉफ्टवेयर पड़ता है, आप उसका कलर वगैरह चेंज कर सकते हो, दैट मीन्स उसमें भी सॉफ्टवेयर की एक चिप है। दैट मीन्स सॉफ्टवेयर हर जगह है। अब सॉफ्टवेयर के साथ में हार्डवेयर का जो ऑपरेशन होता है वो तभी हो पाएगा जब आप सॉफ्टवेयर के अंदर कुछ इंस्ट्रक्शन दो, हार्डवेयर आपके इंस्ट्रक्शंस को समझ जाए और उन्हीं इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग वो परफॉर्म करे, ठीक है। तो ये जो सॉफ्टवेयर है जो हार्डवेयर के अंदर पड़ता है, ये मेमोरी लेता है। मेमोरी का मतलब है कि जब भी आप कंप्यूटर के अंदर बात करते हो तो एक टर्म आता है ना मेमोरी। आप मोबाइल फ़ोन खरीदने जाते हो तो अक्सर होता है कि भाई ये four G B sixty four G B RAM का है, ये आपका एट जी बी का है, इसमें रैम है, ये आपका सिक्स जी बी रैम है। तो ये जो four G B, eight G B, six G B है ना, ये मेमोरी है। ये मेमोरी जितना ज़्यादा होगा आपका जो डिवाइस है वो उतना एफिशिएंट काम करेगा। पहली चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है, ठीक है। आप हैं यूज़र, हम हैं यूज़र, एज अ यूज़र हम ऐसा मोबाइल या ऐसी डिवाइसेस खरीदते हैं जिसमें मेमोरी ज़्यादा हो, सो that वो बिना हैंग के या बिना डिले वो परफॉर्म करती रहे। लेकिन आपको प्रोग्रामर्स पॉइंट ऑफ व्यू से ये समझना पड़ेगा कि एज अ प्रोग्रामर ये हमारी जिम्मेदारी है कि मेमोरी ज़्यादा वेस्ट ना हो, क्योंकि अगर हम ऐसा प्रोग्राम बनाएंगे जो मेमोरी के अंदर ज़्यादा जगह लेगा तो जो यूज़र हमारी डिवाइस को यूज़ करेगा उसकी वो डिवाइस हैंग होके चलेगी। आप सीधे सिंपल सी भाषा में इतना समझ लो। तो जब आप डेटा की बात करते हो, मेमोरी की बात करते हो, मतलब जो वेरिएबल है वो सीधे मेमोरी के ऑक्यूपाइजेशन, मतलब मेमोरी ऑक्यूपाई कितनी हो रही है उस पर बात होती है, तब हम array का कॉन्सेप्ट लेके आते हैं। तो array का मतलब है हम यहाँ पे वेरिएबल्स की बात करने वाले हैं। जब हम array की बात करते हैं तो दैट मीन्स जो वेरिएबल्स हैं, वेरिएबल्स हम जितने ज़्यादा लेंगे मेमोरी उतनी ज़्यादा यूज होगी, और मेमोरी जितनी ज़्यादा यूज होगी आपका डिवाइस का जो एफिशिएंट वर्क है वो उतना लेस हो जाएगा। तो सिचुएशन क्या है, देखो मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं, मतलब आपको करना नहीं है, बस ओरल सोचना है एंड सिचुएशन आपको समझनी है कि हम array क्यों पढ़ना चाहते हैं। मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया कि आपको एक प्रोग्राम बनाना है जिसमें array की सॉरी एक रेक्टेंगल की लेंथ और ब्रेथ आपको इनपुट लेना है और उसका आपको एरिया निकालना है। यहाँ पे तीन वेरिएबल आप यूज करोगे, one for length, one for breadth and one for area. आपको array की लेंथ, उसमें रेक्टेंगल की लेंथ और ब्रेथ लेनी है, उसका एरिया निकालना है, तो आपको लेंथ, ब्रेथ और एरिया तीन वेरिएबल में आपका काम हो जाएगा। मेरा क्वेश्चन है, एक रेडियस है एक सर्कल का, उसका रेडियस का आपको इनपुट लेना है, उसका भी आप एरिया निकालो, तो यहाँ तो दो ही वेरिएबल में काम चल जाएगा, एक रेडियस के लिए हो गया और एक आपका एरिया के लिए हो गया। लेकिन मतलब पहले में तीन वेरिएबल, दूसरे में दो वेरिएबल, तो ठीक है, ये तो सफिशिएंट है, हम कर सकते हैं। लेकिन अगर मेरा क्वेश्चन हो कि आपकी क्लास में हंड्रेड स्टूडेंट्स हैं, उन हंड्रेड स्टूडेंट्स की एज का इनपुट लेना है, इसका मतलब आपको सौ वेरिएबल चाहिए, तो ये मैनेजेबल नहीं है भाई, ठीक है, क्योंकि आपको सौ वेरिएबल डिक्लेयर करने पड़ेंगे। कैसे डिक्लेयर करोगे? कुछ ऐसे, आपका जो एज है वो आप ऐसे डिक्लेयर करना शुरू करोगे, I N T A comma B comma C comma, पहले तो छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स आपके अल्फाबेट्स हो गए, खत्म, हमें तो हंड्रेड वेरिएबल्स चाहिए। अब आपको क्या करना है, आप उसका A A B B C C करना शुरू करोगे तब भी फिफ्टी टू होंगे, मतलब हंड्रेड वेरिएबल्स को लेना इम्पॉसिबल तो नहीं है लेकिन मैनेजेबल नहीं है। अच्छा, अगर हंड्रेड आप ले भी लेते हो तो मैं एक क्वेश्चन करता हूं कि आपके सारे स्कूल के सारे स्टूडेंट्स का आपको एज का इनपुट लेना है, मतलब लगभग थाउजेंड ऑफ वेरिएबल आपको चाहिए, तो आप पक्का नहीं लोगे, मतलब ये आप कह सकते हो कि ना अब इम्पॉसिबल है, और अगर ये भी इम्पॉसिबल नहीं है तो हम टेन थाउजेंड में चले जाएंगे। मतलब कहीं ना कहीं जब हमारे पास नंबर ऑफ वेरिएबल बढ़ने लगते हैं तब हमको लगता है कि नहीं, ये तो कोई मतलब ही नहीं है कि हमारा प्रोग्राम कुछ नहीं है और हमें थाउजेंड या हंड्रेड या इतने ज़्यादा वेरिएबल्स लेने हैं। ये तो आपके एंड पे हुआ, प्लस इतने वेरिएबल्स जब आप मेमोरी में डालोगे, मतलब वो प्रोग्राम जब आपका मेमोरी में जाएगा तो आपका जो डिवाइस है वो हैंग हो जाएगा, स्लो हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारा प्रॉब्लम है और इसी प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन आपका है वो array है। मतलब आपको बस इतना सा ध्यान रखना है कि जब वेरिएबल्स बढ़ने लगे, जब डेटा बढ़ने लगे, तब आपको क्या करना है, उसको कलेक्ट करना पड़ेगा। और जब कलेक्ट करना पड़ेगा तो हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो कौन सा कॉन्सेप्ट है, array. ठीक है, जैसे आप नॉर्मल जब मार्केट में गए तो अगर आपको सपोज बनाना खरीदना है, केले खरीदने हैं, तो आप उससे बोलोगे ना भाई हमको दो केले दे दो, तीन केले दे दो, बारह केले कोई नहीं बोलता। उसके लिए वो एक वर्ड यूज करता है डजन, दर्जन। ठीक है, तो जैसे आप ये वर्ड्स है ना, डजन हो गया, टन्स हो गया या मॉब हो गया। अब भीड़ को हम ऐसा थोड़ी बोलेंगे अरे वहां पे पचास आदमी या सबके नाम लेके बोलो, हमने एक वर्ड बना लिया मॉब। तो ये जो सेट्स हैं, जो किसी और सब्जेक्ट में सेट्स एक वर्ड आता है, वैसे ही हमारा कंप्यूटर के अंदर जो array है बेसिकली वो सेट है, सेट ऑफ समथिंग। एंड वो समथिंग क्या है, वो है वेरिएबल। ठीक है, चलिए बस यही आपका इंट्रोडक्शन हो गया array का कि array का यूज क्या है। जब डेटा बढ़ने लगे, जब वेरिएबल्स बढ़ने लगे, आपको लगे कि यहाँ पे बहुत सारे वेरिएबल लेने हैं, तब आप array का यूज करोगे। अब यहाँ पे एक रिस्ट्रिक्शन है, क्या रिस्ट्रिक्शन है कि जब हम array की बात करेंगे तो उसमें जो वेरिएबल है ना वो सेम टाइप का डेटा स्टोर करने वाले होने चाहिए। जैसे हमने बात की 50 स्टूडेंट्स की एज, तो अब सबकी एज एक टाइप का डेटा है, किसी की एज 12 ईयर्स है, किसी की एज 14 ईयर्स है, किसी की एज 20 ईयर्स है। लेकिन अब कोई ऐसा तो स्टूडेंट है नहीं हम उससे पूछे भाई तुम्हारी एज कितनी है, और वो कह दे my age is who are you, ऐसा डेटा नहीं है। मतलब सबकी एज न्यूमेरिक टाइप होती है, वो भी इंटीजर्स में होती है। ठीक है, तो जो आपका एक टाइप का डेटा है, जब उसका हम कलेक्शन तैयार करते हैं, जब उसका हम सेट तैयार करते हैं, उसी सेट को बोला जाता है array. ठीक है, तो array की डेफिनेशन ही यही है that array is the collection of similar type of data. Array क्या होता है, आपको डेफिनेशन ले लेनी है that it is a collection of, it is a collection of similar types of data. ठीक है, जब हम डेटा की बात करते हैं तो डेटा का मतलब वेरिएबल्स हो गया, तो एक ही टाइप के वेरिएबल्स या एक ही टाइप का डेटा अगर है, मतलब एक ही टाइप का डेटा का जो कलेक्शन होता है उसको हम बोलते हैं array. ठीक है, so array is a set of similar type of data. अब जो डिसिमिलर टाइप ऑफ डेटा का सेट होता है वो दूसरी चीज है, उसको बोलते हैं लिंक लिस्ट। नाम मैं बता देता हूँ, लेकिन ये आपको टेंथ के अंदर इससे कुछ नहीं पूछा जाता, तो बस मैंने नाम बता दिया। तो जो सिमिलर टाइप ऑफ डेटा का कलेक्शन है उसको हम array बोलते हैं। ठीक है भाई, ये डेफिनेशन हो गई। ठीक, अब डेफिनेशन के साथ साथ आपको इसकी एक प्रॉपर्टी भी याद रखनी है। प्रॉपर्टी क्या है, जो array होता है it stores on, array stores on continuous, array stores on continuous memory locations, memory locations. इसका क्या मतलब है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज है। जब आप array डेफिनेशन लिखने जाते हो तो आपको ये भी ध्यान रखना कि जो array है वो कंटिन्यूअस मेमोरी लोकेशंस पे स्टोर होता है। एंड क्योंकि आपके यहाँ एमसीक्यूज भी पूछे जा सकते हैं, जाते हैं, पूछे जाते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो array है वो कंटिन्यूअस मेमोरी लोकेशन पे स्टोर होता है। उन्होंने दे दिया कि array stores on fill in the blanks, चार ऑप्शन है, तो आपको ध्यान रखना है array stores on continuous memory location. ठीक, इसका मतलब क्या है, देखो जो array होता है वो ऐसे स्टोर होता है जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका एक मेमोरी हो गया, एक चिप है जो डिवाइसेस में लगती है जहाँ पे हमारे वेरिएबल स्टोर होते हैं। तो एक रेक्टेंगुलर फॉर्म में मैंने इस मेमोरी को लिया और जो हमारी मेमोरी होती है ना डिवाइसेस की, जितने भी आपके डिजिटल डिवाइस हैं उनके अंदर जो रैम होती है, ठीक है, जो आप आज के मोबाइल्स में आता है कि सिक्स जी बी रैम है, फाइव वो एट जी बी रैम है, थ्री जी बी रैम है, वो जो रैम है वो सेल्स में डिवाइड होती है। बहुत ही माइन्यूट से सेल्स होते हैं। मैंने आपको दिखाने के लिए यहाँ थोड़े से बड़े सेल्स बना दिए हैं, ठीक है। तो जो आपकी मेमोरी होती है वो सेल्स में डिवाइड होती है। जब हम कोई प्रोग्राम बनाते हैं, जैसे सपोज मैंने कोई प्रोग्राम बनाया पब्लिक स्टैटिक वॉइड में, और इसके अंदर मैंने एक वेरिएबल लिए तीन, ए हो गया, बी हो गया एंड सी, ठीक है, और भी वेरिएबल्स हो सकते हैं। तो ये तीन वेरिएबल हैं, क्योंकि इस मेमोरी का नाम ही है रैम। रैम का मतलब है एक ऐसी मेमोरी जो रैंडमली एक्सेस होती है, random access memory. That means ये जो तीन वेरिएबल हैं, कोई वेरिएबल हमारा यहाँ पे स्टोर हो जाएगा, कोई वेरिएबल हमारा यहाँ पे स्टोर हो जाएगा और कोई यहाँ पर। सपोज ये आपका ए स्टोर हो गया, यहाँ पे बी स्टोर हो गया, यहाँ पे सी। मतलब ये जो वेरिएबल्स हैं ना वो रैंडमली स्टोर होते हैं, ठीक। लेकिन अगर हम array की बात करें तो array आपका रैंडमली स्टोर नहीं होता, ये प्रॉब्लम है। array जो आपका है वो रैंडमली स्टोर नहीं होता है। array का क्या है कि वो एक साथ स्टोर होगा। सपोज उसको टेन सेल्स चाहिए तो यहाँ पे एक डेटा है, यहाँ पे एक डेटा है, यहाँ पे है, कुछ रैंडम डेटा मैंने डाल दिया। तो अगर array को, अब ये आप देख रहे हो जहाँ पे क्रॉस है वो मेमोरी आपका ऑक्यूपाइड है, वहां पे वेरिएबल है, कोई वैल्यू है, मतलब वो डेटा वो जगह भर चुकी है। जो खाली सेल्स हैं वो खाली है। तो अगर हमें एक ऐसा array चाहिए जिसको टेन सेल्स चाहिए, ठीक, तो इस मेमोरी के अंदर वो array स्टोर नहीं हो पाएगा, जबकि टेन से ज्यादा की जगह खाली है। जैसे वन टू खत्म, वन टू थ्री खत्म। तो इस तरह से आप देखोगे अगर तो आपको दस लगातार सेल्स कहीं भी नहीं मिलेंगे। तो array के अकॉर्डिंग ये जो मेमोरी है जिसमें दस से ज्यादा वेरिएबल्स स्टोर हो सकते हैं, लेकिन टेन वेरिएबल्स के बराबर का array इसके अंदर स्टोर नहीं हो पाएगा। ये मतलब है कि जो array होता है वो कंटिन्यूअस मेमोरी पे स्टोर होता है। अगर इसको कंटिन्यूअसली उतनी मेमोरी नहीं मिलेगी तो आपके अंदर जो मेमोरी है आपके डिवाइस में, इवन वो फ्री है, बट array के अकॉर्डिंग वो फुल बताएगा। ये आपका उस लाइन का जो मतलब है वो मैंने बताया, ठीक है। It stores on continuous memory location, ठीक। तो चलिए ये आपका array की डेफिनेशन हो गई। अब सीधे हम देखते हैं कि array को क्रिएट कैसे करते हैं, array के ऊपर क्या-क्या ऑपरेशंस परफॉर्म किए जाने हैं, ठीक है। चलो तो देखिए, अब जब हम array का प्रोग्राम करेंगे तो जैसे मैंने आपको एक क्लास में बताया था कि कोई भी प्रोग्राम आपका होता है Java के अंदर या किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, सबसे पहले आपको वेरिएबल्स को डिक्लेयर करना है, फिर वेरिएबल्स का इनपुट लेना है और इसके बाद प्रोसेसिंग। यहाँ भी कुछ ऐसा ही होने वाला है। जब हम array की बात करेंगे तो सबसे पहले array के अंदर आएगा Declaration of array, declaration of array सबसे पहला टॉपिक, हमें array को डिक्लेयर करना है, ठीक। तो array को डिक्लेयर करने का सिंटेक्स क्या है? सबसे पहले हमें किस डेटा टाइप का array क्रिएट करना है वो हम डेटा टाइप लिखेंगे। इसके बाद ये स्पेस हो गया, ठीक है। फिर हमारे array वेरिएबल का नाम आएगा, जो भी array का वेरिएबल होगा उसका नेम आएगा, और क्योंकि वो array वेरिएबल है उसके लिए आपको स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाने पड़ते हैं, ठीक है। Java के अंदर हर सिंबल का अपना कुछ और मतलब है, तो वहां पे स्क्वायर ब्रैकेट्स लगेंगे। उसी कंटिन्यूएशन में आप इक्वल्स टू का साइन लगाओगे। न्यू, ये एक कीवर्ड है, ये एक ऑपरेटर है जो array को क्रिएट करने में हेल्प करता है, डिक्लेयर करने में हेल्प करता है। एंड इसके बाद आपको फिर से लिखना पड़ेगा उसी डेटा टाइप का नाम जिस डेटा टाइप का ये array है, ठीक। तो अब एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं कि array हम कैसे डिक्लेयर करते हैं। तो मुझे क्या करना है, एक ऐसा array क्रिएट करना है, जैसे मैंने यहाँ पर एक नॉर्मल स्टेटमेंट लिखा A B C D E, ठीक है। तो ये जो आपका स्टेटमेंट है ये आपका फाइव डिफरेंट वेरिएबल्स को क्रिएट करेगा। हम चाहते हैं कि हमारा भी एक array क्रिएट हो जो पांच डिफरेंट डिफरेंट टाइप के नंबर्स को स्टोर करे। इसी के इक्विवेलेंट अगर हमें array डिक्लेयर करना है तो हमें ऐसे लिखना होगा। इसके अकॉर्डिंग देखना, data type, integer type, variable जो array का नाम होगा वो मैंने नाम रखा ए आर आर, क्योंकि ये एक array वेरिएबल बनाना है तो आपको स्क्वायर ब्रैकेट लगाने हैं and then equals to new, small letters में होगा न्यू, ध्यान रखना है, स्मॉल लेटर्स में आपका न्यू हो गया। एंड फिर से आपको लिखना है I N T और यहां पर आपको लिखना है फाइव, ठीक। तो ऊपर वाला जो स्टेटमेंट है वो आपका फाइव डिफरेंट वेरिएबल्स क्रिएट करेगा, लेकिन जो नीचे वाला स्टेटमेंट है वो एक array क्रिएट करेगा जिसके अंदर हम फाइव एलिमेंट्स को स्टोर कर सकते हैं। That means ये दोनों स्टेटमेंट आपके इक्विवेलेंट हैं। ऊपर वाला स्टेटमेंट पांच अलग-अलग एलिमेंट्स क्रिएट करेगा, जबकि नीचे वाला स्टेटमेंट आपका क्या करेगा, एक ही वेरिएबल के अंदर जो array वेरिएबल है उसमें फाइव डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स को स्टोर करने की जगह बना देगा। कैसे बनाएगा वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले ये स्टेटमेंट आपको ध्यान रखना है। जब भी आप कोई array क्रिएट करोगे तो इस तरह से आपको स्टेटमेंट देना है। जितने भी एलिमेंट्स का array होगा वो आप वहां पे दोगे। अगर आपको टेन एलिमेंट्स का चाहिए तो यहाँ पे आप टेन दे दोगे, फिफ्टीन दे दोगे, जितना भी आपको देना है उतना आप दे सकते हो, ठीक। चलिए, डेटा टाइप का नाम आपको देना है। ध्यान रखना है बेटा, ये और ये दोनों जगह डेटा टाइप होता है। अक्सर आप लोग गलती से क्या करते हो, यहाँ पे तो आपने डेटा टाइप दिया, ये ए आर आर आप यहाँ पे वापस लिख देते हो, जो कि गलत है। दूसरी गलती, पहली गलती ये हो जाती है। दूसरी गलती, कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर नंबर लिख देते हैं, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। आपका जो Java है, Java के अकॉर्डिंग ये पॉसिबल ही नहीं है। ये सिंटेक्स एरर है, आपको ध्यान रखनी है। लेफ्ट हैंड साइड का जो स्क्वायर ब्रैकेट है वो खाली रहेगा, राइट हैंड साइड के स्क्वायर ब्रैकेट में आपको साइज देना है, ठीक है। तो ये पहला स्टेटमेंट हो गया, ये फाइव एलिमेंट्स का एक array क्रिएट कर देगा, ओके। पहला statement declaration of array. Next, अब सेकंड चीज आपकी है वो है input in the array. Input in the array, आपका array क्रिएट हो चुका, आपको उस array में इनपुट लेना है, ठीक है। इनपुट लेने से पहले जो हमारा वो array क्रिएट हुआ वो दिखता कैसा होगा आप वो दिख लो, ठीक है। ये जो आपका array क्रिएट हो गया है ये दिख कैसा रहा होगा, देखिए। तो चलो देखो, जब आपने ये लाइन लिखा तो आपका एक array क्रिएट हो गया फाइव एलिमेंट्स का। मेमोरी में क्या होगा, एक वो एरिया, जैसे यहां पर आपका इंटीजर है, एक इंटीजर वेरिएबल मेमोरी के अंदर फोर बाइट लेता है। जो आपका वन इंटीजर वेरिएबल है, one integer is equivalent to four bytes. आपका एक इंटीजर वेरिएबल मेमोरी के अंदर फोर बाइट्स लेता है, ठीक है। चलिए, एक इंटीजर वेरिएबल आपका मेमोरी में फोर बाइट्स लेता है, तो five integer variables, that means five multiplied by four is equals to twenty bytes, ठीक। तो जहां पर मेमोरी के अंदर पूरा ट्वेंटी बाइट्स का एक ब्लॉक मिलेगा, ये पूरा ब्लॉक जो आपका है वो ट्वेंटी बाइट्स का हो जाएगा। उस पूरे ब्लॉक का, उस पूरी कॉलोनी का नाम क्या पड़ जाएगा, A R R. A R R आपका है तो पूरी कॉलोनी का नाम ए आर आर होगा। फिर उसमें फ्लैट्स बनाए जाएंगे, ठीक है। फ्लैट्स का मतलब है इसको फाइव पार्ट्स में डिवाइड किया जाएगा और इनको डिफ्रेंशिएट करने के लिए यहाँ पे इंडेक्सेस लगाए जाएंगे, जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है। एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है कि array का स्टार्टिंग इंडेक्स क्या होता है, तो array का जो स्टार्टिंग इंडेक्स है वो जीरो होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो array के स्टार्टिंग इंडेक्स जीरो होते हैं। अगर किसी बच्चे ने स्ट्रिंग्स पढ़ रखा है तो स्ट्रिंग का भी स्टार्टिंग इंडेक्स जीरो होता है, तो array और स्ट्रिंग दोनों के स्टार्टिंग इंडेक्स जीरो होते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये आपका array जो क्रिएट हुआ उसके अकॉर्डिंग ये मेमोरी के अंदर होगा। अब यहाँ पे अभी वैल्यूज नहीं आई है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वैल्यूज दी जाएंगी उसी का मतलब है इनपुट इन द array, ठीक है, जो हमें अगली स्लाइड में पढ़ना है। तो array को डिक्लेयर करने का मतलब इस तरह से एक array क्रिएट हो गया। ये फाइव वेरिएबल्स, अगर वहां पे फाइव है, अगर टेन होगा तो टेन ब्लॉक्स बनेंगे, उतने वेरिएबल्स आपके डिक्लेयर हो गए। और हर एक एलिमेंट का एक नाम रखा जाएगा, वो नाम क्या है, वो नाम आपको ऐसे देखना है। देखो ये जो फर्स्ट आपका है इसका नाम हो जाएगा ए आर आर जीरो, ये जो सेकंड है इसका नाम हो जाएगा A R R one, then two, फिर उसके बाद थर्ड इंडेक्स वाला थ्री, और इसके बाद ये जो आपका है एलिमेंट इसका नाम हो जाएगा ए आर आर ऑफ फोर। ठीक है, तो इस तरह से जब आपका array क्रिएट होता है तो हर एक सेल का एक नाम होता है, जैसे आपके डिफरेंट डिफरेंट नाम है ना, A B C D E, A यहाँ पर है, बी यहाँ पर है, सी यहाँ पे है, डी यहाँ पे है। लेकिन इसमें क्या होगा, एक साथ सारे एलिमेंट्स हो जाएंगे जीरो वन टू थ्री फोर। तो जो आपका array होता है ना, कंटिन्यूअस मेमोरी लोकेशन हमने बात की थी, ये वैसे ही कुछ आपका रिप्रेजेंटेशन है array का मेमोरी के अंदर। ठीक है, तो अब इन सेल्स पे हमको नंबर देना है। ठीक है, इन सेल्स पे नंबर देना है, उस नंबर को देने का तरीका क्या होता है वो हमें पढ़ना है, इनपुट इन द array. और इनपुट करने के तीन तरीके होते हैं किसी भी वेरिएबल में, तो array के अंदर भी इनपुट करने के तीन मेथड हैं। जो फर्स्ट मेथड है वो है इनिशियलाइजेशन। हम इनिशियलाइजेशन करके array को इनपुट दे सकते हैं। एग्जाम्पल मैं देता हूं, यहां पे मैं एक ऐसा array बना रहा हूं जो फर्स्ट फाइव इवन नंबर से इनिशियलाइज हो रहा है। ठीक है, पहले पांच इवन नंबर से इनिशियलाइज हो रहा है। कैसे होगा, I N T A, ये हमारे array का नाम हो गया, इज इक्वल्स टू, अब ध्यान रखना है यहां पर आपको न्यू नहीं लिखना है। जब आप array को इनिशियलाइज करोगे तो आपको न्यू का यूज नहीं करना है, इसको नोट डाउन कर लेना। अगर हम array का इनिशियलाइजेशन करते हैं तो हमको न्यू कीवर्ड का यूज नहीं करना है। न्यू कीवर्ड का यूज सिर्फ तब करेंगे जब आप array को क्या कर रहे हो, डिक्लेयर कर रहे हो। जब आप array को डिक्लेयर करोगे सिर्फ तब आप न्यू कीवर्ड का यूज करोगे। इनिशियलाइजेशन में न्यू कीवर्ड का यूज नहीं करना है आपको, ये ध्यान रखना है आपको। ठीक है, चलिए, तो आपका input the array initialization, initialization कैसे होगा, with first five even numbers. देखो आपको कर्ली ब्रैकेट लगाने हैं और ये हो जाएगा टू फोर सिक्स एट टेन। ठीक है, अगर आपको फर्स्ट फाइव इवन नंबर्स के साथ में एक array को इनिशियलाइज करना है तो हम क्या करेंगे बेटा, उसको टू फोर सिक्स एट टेन के हिसाब से आप उसको इनिशियलाइज कर दोगे ऐसे। ठीक है, चलिए मेमोरी में क्या हुआ होगा, मेमोरी में ऐसे हुआ होगा, अपने आप एक array क्रिएट हो जाएगा जिसमें फाइव इंडेक्सेस बन जाएंगे जीरो वन टू थ्री फोर, और इस पर आपका आ जाएगा टू फोर सिक्स एट और टेन। इस तरह से आपका array अपने आप क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, तो जब आप array को इनिशियलाइज करोगे तो न्यू कीवर्ड का यूज नहीं करना है, ये आपको स्टेटमेंट ऐसे ध्यान रखना है। इवन आपको एक क्वेश्चन ही मिल सकता है, write a statement to initialize in array with first five even numbers, prime numbers या जो भी हो सकता है। तो ये जो आपका स्टेटमेंट है ये फर्स्ट फाइव इवन नंबर्स के साथ में एक array को क्या करता है, इनिशियलाइज करता है। वहां पे न्यू कीवर्ड का यूज नहीं किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए इसके बाद तो ये आपका हो गया कि हमें इनपुट इन द array में सबसे पहला इनपुट होता है इनिशियलाइजेशन का, जो मेथड यहाँ पे है। सेकंड जो इनपुट है array के अंदर वो है थ्रू फॉर लूप या through scanner, using scanner, using स्कैनर, ठीक है। सेकेंड इनपुट हमारा array के अंदर यूजिंग स्कैनर होगा, हम स्कैनर के थ्रू array को इनपुट करेंगे। एक मिनट बेटा बस, चलो ठीक है, हम स्कैनर के थ्रू इनपुट करेंगे। अब इसको आपको स्टेटमेंट को ध्यान से देखना है। एक छोटा सा प्रोग्राम सिर्फ array के थ्रू हम इनपुट कैसे लेते हैं, स्कैनर के थ्रू इनपुट हम array का कैसे लेते हैं वो दिखाने के लिए। तो आपको लिखना है PSVM। आप सारे लोगों को PSVM का मतलब पता है क्या होता है, ठीक है। अच्छा, ये प्रोग्राम थोड़ा सा बड़ा होगा, इसको हम नेक्स्ट स्क्रीन पे लेते हैं। तो हमारा जो टॉपिक है वो है स्कैनर के थ्रू एक array का इनपुट कैसे होता है, ठीक है। देखो तो ये आपका हो जाएगा input in array using scanner. Scanner के थ्रू array के अंदर इनपुट लेना है, ठीक है। मैं आपको पूरा एक प्रोग्राम यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करके बताता हूँ। तो ये आपको सबसे पहले, क्योंकि हम array का यूज करना है, तो हम लिखेंगे import java dot util dot star, ठीक है। यूटिल पैकेज आपका आप इंपोर्ट कराओगे क्योंकि आप स्कैनर का यूज करने जा रहे हो। स्कैनर जो है वो यूटिल पैकेज में आता है, एक नंबर का क्वेश्चन यही पूछ सकते हैं, ठीक है। Which package is used to, which package should be imported to use scanner, util package या Java dot util, then class, और क्लास का नाम मैंने रखा array, ठीक है। Then public static void main, public static void main को शॉर्ट फॉर्म में हम PSVM लिखते हैं। यहाँ पे जो लिखा जाता है scanner string ARGS, जैसे कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे स्ट्रिंग ARGS लिखते हैं, तो स्ट्रिंग ARGS आप लिखते हो तो ठीक है, आप नहीं लिखोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि स्ट्रिंग ARGS तब यूज किया जाता है अगर हम ब्लूजे जैसा software यूज ना कर रहे हो। अगर हमें आर्ग्यूमेंट सेक्शन से इनपुट लेना है तब हम input string ARGS लिखते हैं। तो क्योंकि हम ब्लूजे software यूज करते हैं तो स्ट्रिंग ARGS आपके लॉजिक का पार्ट नहीं है, आप लिख रहे हो ठीक है, आप नहीं लिखते हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, बोर्ड्स में इसके मार्क्स आपके नहीं कटेंगे, ठीक है। ये आपका हो गया। इसके बाद आप स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओगे, कैसे? Scanner S C is equals to new scanner, उसी कंटिन्यूएशन में सिस्टम डॉट इन। ये आपका एक स्टेटमेंट हो गया जिसके थ्रू आप स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओगे। अब आप array को डिक्लेयर करोगे, ठीक है। Int a is equals to new int, और सपोज आपने एक फाइव एलिमेंट्स का array डिक्लेयर कर दिया, ये आपका array का डिक्लेरेशन हुआ। अब इनपुट पे जाएंगे तो सबसे पहले आप एक SOPLN statement दोगे जिसमें लिखा जाएगा एंटर एलिमेंट्स और इसके बाद आपको फॉर का लूप चलाना है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अब आया है, तो फॉर के लूप में हो जाएगा I N T I is equals to zero. आपको ध्यान रखना है कि अगर आपने फाइव एलिमेंट्स का array क्रिएट किया है तो आपको जो लूप है इनपुट कराने का वो जीरो से स्टार्ट होगा एंड फोर तक जाना चाहिए। तो अगर आपका फाइव एलिमेंट्स का array है तो जीरो से लेकर आपका जो लूप है वो I should be less than five या फिर less than equals to four भी आप लिख सकते हो, क्योंकि अगर आपका array जीरो से स्टार्ट होगा तो लास्ट इंडेक्स फोर आ जाएगा फाइव एलिमेंट्स में। तो ये एज अ प्रोग्रामर आपको ध्यान रखना है एज अ स्टूडेंट। और यहाँ पे फाइनली आपको लिखना है A square bracket I is equals to S C dot next I N T. तो ये प्रोग्राम तो कुछ नहीं है, ये सिर्फ आपको ये बताने के लिए है कि हम array के अंदर इनपुट कैसे लेते हैं। तो अभी जब हम प्रोग्राम करेंगे उसमें आपको स्कैनर के थ्रू इनपुट लेना होगा, तो ये पोर्शन आपको एज इट इज ध्यान रखना है। जब भी आप array का प्रोग्राम बनाओगे तो ये पोर्शन तो आपको लिखना ही लिखना है, इसी के थ्रू आपका array इनपुट होगा। मीन्स ये जो आपका यहाँ पे हमने एक स्ट्रक्चर छोड़ दिया है, तो यहाँ पे जैसे आपका टू आ गया, एट आ गया, माइनस फाइव आ गया, सिक्स आ गया, थ्री आ गया, आपका ये लूप चलता जाएगा और एक एक करके एलिमेंट्स मेमोरी के अंदर पहुंचते जाएंगे। तो ये जो आपका लूप है वो बेसिकली array को फिल करने के लिए है। तो array को इनपुट करने के तीन मेथड मैंने आपको बताए हैं। सबसे पहला मेथड आपका है इनिशियलाइजेशन, सेकेंड मेथड आपका array को इनपुट करने का है थ्रू स्कैनर क्लास। एक मेथड और बचता है, उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं, फिर प्रोग्राम पे आ जाते हैं। जो थर्ड मेथड आपका है array को इनपुट करने का वो है input in array through arguments, ठीक है। ये थर्ड मेथड आपका है, ये थर्ड मेथड है और इसके थ्रू आप array के अंदर कैसे इनपुट करोगे, देखो आपको लिखना है, कोई भी प्रोग्राम आपका स्टार्ट हुआ क्लास एबीसी, ठीक है, जो भी आपकी क्लास का नाम है, then public static void main. Exam में आपको public static void main complete लिखना है, वहां पे नहीं लिखना है पीएसवीएम, ठीक है, वरना नंबर कट जाएंगे। और यहाँ पे आर्ग्यूमेंट सेक्शन में आप लिखोगे I N T A and square bracket, ठीक है, ये इनपुट हो गया। अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज एक बताने जा रहा हूँ, ध्यान रखना, वो गलती मत करना, उसके भी नंबर कटेंगे, ठीक है, कटने चाहिए, नहीं कटेंगे वो आपकी किस्मत, लेकिन आपको ध्यान रखना है आप वो गलती नहीं करोगे। जब हम आर्ग्यूमेंट सेक्शन में array का इनपुट लेंगे तो आपको क्या करना है, array की लेंथ निकालना नहीं भूलना है। आप एक वेरिएबल लोगे इंटीजर टाइप का और आपको लिखना है len is equals to A dot L E N G T H, और यहाँ पे ये ध्यान रखना है, राउंड ब्रैकेट नहीं लगा देना है। जो बच्चे स्ट्रिंग से फैमिलियर हैं, स्ट्रिंग में एक फंक्शन होता है जो लेंथ निकालता है स्ट्रिंग का, वहां पे राउंड ब्रैकेट होते हैं, बट यहाँ पे आपको राउंड ब्रैकेट्स का यूज नहीं करना है। तो जब भी आप आर्ग्यूमेंट सेक्शन में array का इनपुट लोगे, आपको लेंथ निकालनी ही निकालनी है। यही मेथड, यही जो आपका ये प्रॉपर्टी बोला जाता है कि लेंथ प्रॉपर्टी ये बताएगी कि आपके array में कितने नंबर ऑफ वेरिएबल्स प्रेजेंट हैं, ठीक है। तो बस तीन मेथड आपके पास है, इनिशियलाइजेशन, स्कैनर और आर्ग्यूमेंट्स। किसी ना किसी मेथड से आपका array के अंदर डेटा पहुंच जाएगा, इसके बाद हमारा प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये अलग अलग चीजें बताई हैं, एक नंबर के क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है, बाकी प्रोग्राम में तो आपको यूज करना है। ये मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ पे कौन सा मेथड हमें यूज करना है, ठीक है। आपको कैसे पता चलेगा कब आपको इनपुट किससे लेना है, तो वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। देखो, सबसे पहले मेथड कैसे यूज करना है, किस मेथड से इनपुट लेना है वो समझना। अगर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि हमें इतने एलिमेंट्स array को क्रिएट करना है, तो आप स्कैनर से इनपुट लोगे, ठीक है। अगर क्वेश्चन में लिखा हुआ है, जैसे यहाँ पे write a program to input Java in Java to input an array of 25 elements, हमें एक array इनपुट करना है 25 एलिमेंट्स का, तो यहाँ पर जो आप मेथड यूज करोगे वो स्कैनर वाला यूज करोगे, ठीक है। तो सिंपल सा एक एक आप देखते जाओ एग्जाम्पल के थ्रू। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। Import java dot util dot star, ठीक है। मैं थोड़ा छोटा लिख रहा हूँ क्योंकि प्रोग्राम है, एक ही स्लाइड में आ जाए तो बहुत अच्छा है, आपको समझने में आसानी होगी। देन क्लास, और क्लास का नाम है, क्लास का पर्पस क्या है, हमें सारे इवन एलिमेंट्स को array से प्रिंट करना है, तो आपका क्लास का नाम हो जाएगा even. Then public static void main, और सबसे पहले स्कैनर क्लास का object. So scanner S C is equals to, और ये स्टेटमेंट मैं थोड़ा सा यहाँ पे छोड़ रहा हूँ क्योंकि लेंदी स्टेटमेंट है, अगर मैं पूरा लिखूंगा तो शायद प्रोग्राम में प्रॉब्लम आ जाए, तो ये स्टेटमेंट आप लोग पीछे वाली स्क्रीन से देख लोगे। Scanner S C equals to new scanner system dot in, जिसमें स्कैनर का एस, दोनों स्कैनर का एस और सिस्टम का एस कैपिटल रहेगा, ठीक है। इसके बाद आपको array डिक्लेयर करना है, I N T, I N T A square bracket is equals to new I N T A, और यहाँ सॉरी न्यू I N T, और यहाँ पे आपको लिखना है 25, मीन्स आप 25 एलिमेंट्स का एक array पहले डिक्लेयर कर लोगे, ठीक है। हमें क्या करना है, एक array डिक्लेयर करना है, उसके अंदर नंबर्स पहुंचाने हैं। पहला स्टेटमेंट आपका होगा array डिक्लेयर करना, सेकंड नंबर पे आप उसमें एलिमेंट्स पहुंचाओगे, देन आप उसमें देखोगे कौन कौन से एलिमेंट्स इवन हैं, ठीक है। तो पहले हम array को इनपुट करते हैं, डिक्लेयर हो चुका है, और यहाँ पर आपका हो जाएगा एंटर एलिमेंट्स। तो कोई भी आपका array का प्रोग्राम है, आपको डिक्लेयर करना और इनपुट लेना तो आना ही चाहिए। आप अगर फंसो तो सिर्फ लॉजिक में फंसो, ताकि आपका एटलीस्ट 60 टू 70% प्रोग्राम सही बन जाए।
Then for, अब इंडेक्सेस जो आपके हैं वो जीरो से स्टार्ट होते हैं, तो ये आपका हो जाएगा I N T I is equals to zero and I should be less than twenty five I plus plus, क्योंकि अगर आपका elements, number of elements twenty five है तो जीरो से ट्वेंटी फोर तक होंगे, तो यहाँ पे जीरो से लेकर ट्वेंटी फोर तक लूप चलना चाहिए। आप चाहो तो less than equals to twenty four भी लिख सकते हो। Then a square bracket I is equals to S C dot next I N T. तो ये तो आपका सिर्फ array डिक्लेयर हुआ और array का क्या हो गया भाई, इनपुट हो गया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये आपका हो गया, ठीक है। तो थोड़ा सा जगह हम बढ़ा लेते हैं अपनी, और ओके नहीं बढ़ेगी, ठीक है चलो। अब हमें क्या करना है, अब हमें array का वो लॉजिक लिखना है जिसके थ्रू आपका array का हमें वो पोर्शन लिखना है जिसमें हम array के एलिमेंट्स को एक्सेस करेंगे। अभी हमने क्या किया, array डिक्लेयर किया, array के अंदर एलिमेंट्स को पहुंचा दिया। अब हमें क्या करना है, वहां से उन एलिमेंट्स को लेकर आना है और उनको चेक करना है कि वो इवन है कि नहीं, और जो जो एलिमेंट्स इवन है उन उन एलिमेंट्स को हमें क्या करना है, प्रिंट कर देना है, ठीक है। चलिए तो अभी फिर से लूप चलेगा, यहाँ तक का लूप तो array के अंदर एलिमेंट्स को पहुंचाने के लिए हुआ। फिर से आप एक लूप चलाओगे for I N T I is equals to zero, I less than twenty five and I plus plus, और यहाँ पर आपका एक स्टेटमेंट होगा I N T num is equals to a square bracket I, ठीक है। देखो जो S C dot next I N T होता है बेसिकली आपके कीबोर्ड का नाम होता है, आप ऐसे समझ लो। तो कीबोर्ड से एलिमेंट्स आपके array में पहुंचे, उस वाले फॉर लूप में हमने क्या किया, array से निकाल के वेरिएबल्स को हम नम के अंदर ला रहे हैं। मतलब जो पहला जीरो इंडेक्स का एलिमेंट है पहले वो नम में आएगा, फिर वन इंडेक्स का एलिमेंट नम में आएगा। हमें चेक करना होगा जो इसमें एलिमेंट इवन है, कैसे इवन के लिए हमको क्या करना है, मॉड करना है आपके नम की वैल्यू को टू के साथ में, अगर डबल इक्वल्स टू के साथ में, अगर नम की वैल्यू टू के साथ डिविजिबिलिटी में जीरो है, उसका रिमाइंडर जीरो है, दैट मीन्स नम एक ऐसे नंबर को कंटेन करता है जो इवन है, और हमें इसको क्या करना है, प्रिंट करना है। ये आपका प्रोग्राम हो गया बेटा, ठीक है। तो बस ये आपका प्रोग्राम कंप्लीट होता है। जितने वेरिएबल्स आपने लिए वो आपने डिक्लेयर करने हैं। हमने आई लिया, यहाँ पे डिक्लेयर किया। अच्छा, एक और कंफ्यूजन रहता है, यहाँ पर हमने आई वेरिएबल लिया है array के अंदर इनपुट करने के लिए, क्योंकि ये लोकल वेरिएबल है, लोकल डिक्लेयर किया गया है, तो इसका जो स्कोप है फॉर के अंदर खत्म होता है, तो हम सेकंड फॉर के अंदर फिर से आई को ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और नम को हमने यहीं पे डिक्लेयर कर दिया, तो ठीक है, सारे वेरिएबल्स आपके डिक्लेयर्ड हैं और ये आपका प्रोग्राम कंप्लीट हो जाता है, ठीक। फिर हर प्रोग्राम के अंदर आपको कोशिश करना है at least three to four comments भी करने हैं। जैसे आपका एक नॉर्मल सा कमेंट हो जाएगा, ये जो ब्रैकेट है वो किसका है, ये आपका क्लास का ब्रैकेट है, आप एंड ऑफ क्लास लिख दो, कुछ भी लिख दो, कोई पढ़ने के लिए नहीं होता है कि इसमें हमने क्या लिखा है, बहुत प्रोफेशनली लिखा हुआ है कि कैसे लिखा हुआ है, बट लिखना है आपको। तो ये क्लास का ब्रैकेट क्लोज हुआ, जो ये वाला ब्रैकेट है वो मेन का है, तो ये आपका हो गया एंड ऑफ मेन। तो एटलीस्ट दो तीन चार कमेंट्स आपको देने ही देने हैं, ठीक है। जो आपको समझ में आता है वो आप लिख सकते हो। कमेंट पता है, दो ऐसे स्लैंट लाइंस, और स्लैंट लाइन कौन सी, जो डिवाइड में साइन यूज होता है वो यूज नहीं करना है, ठीक है। ये भी कंफ्यूजन होता है कुछ बच्चों को, जैसे फाइव अपॉन टू, ठीक, तो सॉरी वही वाला सिंबल यूज करना है, तो जो अपॉन का सिंबल यूज करते हो वो सिंबल आपको कमेंट्स के सेक्शन में यूज करना है, ठीक है, ये ध्यान रखना। कुछ लोग गलती से ये वाला भी लगा देते हैं, ये नहीं यूज करना है, ठीक है। ये एस्केप सीक्वेंस में यूज होता है, अगर आपको पता है वो नाम अलग से डिस्कस करेंगे। तो ये प्रोग्राम हो गया आपका, ठीक है। चार सेक्शन में पहले array का डिक्लेरेशन हुआ, फिर array को इनपुट लिया गया, और जो ये पोर्शन है इसमें दो काम एक साथ हो रहे हैं, array को यूज भी किया है और उसको प्रिंट भी कर रहे हैं, ठीक है। तो चार के सेक्शन हो जाएंगे array के किसी भी प्रोग्राम में। चलिए अगला प्रोग्राम, ठीक है, तो ये प्रोग्राम आपका हो गया। नेक्स्ट, ठीक है, प्रोग्राम है write a program to input, write a program in Java to input an array and print sum of all even elements of the array. देखो अब इस प्रोग्राम के अंदर वो जो आपका वहां पे एक वर्ड था ना 25 एलिमेंट्स, तो हमें स्कैनर से इनपुट लेना था, क्योंकि नेक्स्ट प्रोग्राम में आपका ऐसा कुछ नहीं है, आपको सिर्फ ये बोला गया है कि Java के अंदर आपको एक प्रोग्राम बनाना है और एक array का इनपुट लेना है। That means यहाँ पे इनपुट होगा आर्ग्यूमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलो इसको भी करते हैं। तो यहाँ पे आपका प्रोग्राम छोटा हो जाएगा थोड़ा, क्लास का नाम ABC, then public static void main. Exam में public static void main complete लिखना है, बार बार रिपीट कर देता हूँ, ठीक है, गलती मत कराना। I N T A, ये आपका हो गया, ठीक। और जब हम आर्ग्यूमेंट सेक्शन में array का इनपुट लेंगे तो हमें उसकी लेंथ भी निकालनी है, तो ये आपका हो जाएगा ए डॉट लेंथ, ठीक। और इसके बाद क्या करना है, अब हमें क्या करना है, उसके सारे sum of all elements of the array, array के सारे एलिमेंट्स का सम करना है। तो भाई उधर ही कर लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे थोड़ा सा कम पड़ जाएगा, नहीं इधर भी हो जाएगा, ठीक है। देखो for I N T I is equals to zero, I less than, इसको एल कर देते हैं तो थोड़ा सा जगह बच जाएगी। सो दिस इज एल, ये आपका एल हो गया, एंड आई प्लस प्लस, ठीक है। और अब क्या करना है, वैसे इसकी जरूरत नहीं, बट मैं एक नम नाम का वेरिएबल ले लेता हूँ, नहीं लेते, चलो सीधे आपको एक स्टेटमेंट देना है यहाँ पे s is equals to zero, और यहाँ पर आपका हो जाएगा s equals to s plus a square bracket आई और खत्म। ठीक, इससे क्या हुआ, एक एक एलिमेंट array से निकल के आएगा और यहाँ पे एस के अंदर ऐड होता रहेगा। ठीक है, क्योंकि array आपको ऑलरेडी दिया जा चुका है। जब आप आर्ग्यूमेंट सेक्शन में array का इनपुट लोगे तो ये मान के चलोगे कि किसी, आपका जो array है उसके अंदर एलिमेंट्स इनपुट हो चुके हैं। आपको बस क्या करना है, S equals to S plus A of I, एक एक वैल्यू ए ऑफ आई की एस में ऐड होगी और एस को अपडेट करती रहेगी। तो सारे एलिमेंट्स, लाइक अगर मैं एक एग्जांपल आपको दूं, कहाँ पे गया ये, ठीक, तो जैसे सबसे पहले टू निकलेगा, टू एट में ऐड होगा टेन हो जाएगा, टेन और माइनस फाइव मिलके माइनस फाइव मतलब फाइव बचेगा, फाइव और सिक्स इलेवन हो जाएगा, फिर इलेवन थ्री फोर्टीन। तो एक एक एलिमेंट आपका निकल के एस में ऐड होता रहेगा और जब लूप से बाहर हम निकलेंगे तो एस के अंदर हमारा फाइनल आंसर आ चुका होगा, उसके हमें डिस्प्ले कर देना है। So S O P L N system dot out dot print L N with message sum is equals to plus S. ये मेन क्लोज, ये मेन क्लोज और ये क्लास क्लोज। ठीक है, यहाँ पे आपको फिर से कमेंट्स देने हैं सारे वेरिएबल्स, एल हो गया, आई हो गया, एस हो गया। जैसे मैं चेक कर रहा हूँ, आपको एग्जाम्स में ध्यान रखना है, कोई भी वेरिएबल आपका अनडिक्लेयर्ड नहीं छूटना चाहिए, तो ये ध्यान रख लेना आप। ठीक है, चलो बस एक लास्ट प्रोग्राम और है। So write a program in Java to input an array, count and print the frequencies of positive elements and negative elements in the array. एक array के अंदर जितने पॉजिटिव एलिमेंट्स हैं, जितने नेगेटिव एलिमेंट्स हैं, सबको अलग-अलग काउंट करना है, गिनना है। ठीक है, चलो इसमें भी क्योंकि array का इनपुट हमें लेना है, दैट मीन्स array डिक्लेयर नहीं, वो एलिमेंट्स नहीं बताए गए हैं, तो आर्ग्यूमेंट सेक्शन में हम इनपुट लेंगे। तो ये आपका हो गया क्लास, क्लास का नाम आप कुछ भी रखो, ABC, then public static void main, ये आपके एलिमेंट्स हो गए, ये array आ गया, मतलब array डिक्लेयर्ड है, array इनपुट हो चुका है, डिक्लेयर और इनपुट हो चुका है, आपको बस उसकी लेंथ निकालनी है। ठीक है, फिर I N T L और एल के अंदर आपका हो जाएगा ए डॉट लेंथ, ये आपका लेंथ आ गया array का। और इसके बाद पॉजिटिव नेगेटिव एलिमेंट्स आपको अलग-अलग कैलकुलेट करने हैं। So P for positive initialization zero and N for negative initialization zero. That means आपको एक लूप चलाना है। ये वाला लूप क्या करेगा, array के एलिमेंट्स को एक्सेस करेगा, एक एक एलिमेंट को एक्सेस करेगा और आपको चेक करना है कि वो पॉजिटिव है या नेगेटिव। कैसे, if A square bracket I. अब ये क्या करेगा, सबसे पहला जो भी एलिमेंट होगा जीरो इंडेक्स पे, क्योंकि आई को हमने जीरो से चलाया है, ये उसको एक्सेस करेगा। हम चेक करेंगे कि अगर वो एलिमेंट ग्रेटर देन जीरो है, दैट मीन्स वो पॉजिटिव है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे p प्लस प्लस, आपके p की वैल्यू में एक का इंक्रीमेंट हो जाएगा, दैट मीन्स p आपका जीरो से वन हो जाएगा। इसी कंटिन्यूएशन में आपको लिखना है else if A square bracket I is smaller than zero, that means अगर वो नेगेटिव है, अगर वो पॉजिटिव है तो पी में इंक्रीमेंट, अगर वो नेगेटिव है तो एन में इंक्रीमेंट, और खत्म। मतलब अगर वो जीरो है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ना वो पॉजिटिव है ना नेगेटिव है। और लूप से बाहर जाके आपको दो S O P L N statement देने हैं, system dot out dot print L N, एक में हो जाएगा positive elements equals to plus P और एक हो जाएगा negative elements is equals to plus N, और ये आपका मेन क्लोज और ये आपका क्लास क्लोज। ठीक है, तो सारे वेरिएबल्स डिक्लेयर हैं, आपका एल हो गया, पी हो गया, एन हो गया, आई रह गया भाई। ठीक है, तो आई के लिए थोड़ी सी जगह बना लेते हैं और आई को भी इस बार यहीं डिक्लेयर करते हैं। ठीक, आई हो गया हमारा, एन की वैल्यू ज़ीरो हो गई इनिशियलाइजेशन, और पी आपका ज़ीरो हो गया, खत्म। ठीक है, तो इस तरह से आपका ये प्रोग्राम है। तो एरे का इनपुट करने का तीन मेथड है, इनिशियलाइजेशन हो गया, आर्ग्यूमेंट्स हो गया और स्कैनर के थ्रू हो गया, जिसमें से मैंने आपको दो मेथड्स का यूज़ करके आज बता दिया है। जो थर्ड मेथड है उसको भी मैंने बताया है, बस उसको प्रोग्राम में यूज़ नहीं किया है। ठीक है, तो बस इतना ही आज की क्लास में था बेटा। और आपके लिए एक स्लाइड में मैंने शायद यस है, ठीक है, ये थोड़े से स्टार्टिंग टाइप के क्वेश्चन है, मतलब अगर आपने एरे अच्छे से पढ़ रखा है तो आपको और हैवी क्वेश्चंस भी आप लगा सकते थे, लेकिन अभी मैंने जो पढ़ाया है वो बेसिक से स्टार्ट किया है। तो ये क्वेश्चन है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और ये क्वेश्चंस आप ट्राई करना। ठीक है, अगर कोई डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में, और अगर आप जैसे भी जानना चाहते हो आप बताना। बाकी हम लोग जो नेक्स्ट क्लास करेंगे उसमें एरे के कुछ और क्वेश्चंस के साथ में करेंगे, वहाँ पे आप अपने कमेंट सेक्शन में लिख देना अगर कोई प्रॉब्लम है, मैं आपको उस पर्टिकुलर प्रोग्राम का सोल्यूशन भी फिर प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो बस इतना ही था आज एरे की क्लास में, और आप पढ़ते रहो और रिवाइज करो जो भी पढ़ाया गया है। Thank you, bye bye.